7 जुलाई की सुबह थी और वक्त भी सुबह 7 बजे के आसपास का था। सूरज सुबह सुबह आग के गोले बरसा रहा था, मौसम गर्म था और देश का सियासी पारा भी चढ़ा हुआ था। मोदी सरकार का विस्तार होने जा रहा था। 36 नए मंत्रियों को शाम को शपथ लेनी थी, लेकिन कुछ मंत्रियों की छुट्टी भी होनी थी। छुट्टी की सूचना की जिम्मेदारी बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा के कंधे पर थी। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा बारी बारी से सरकार के मंत्रियों को फोन करने में व्यस्त थे। ये उनके लिए बहुत कठिन समय था, क्योंकि उन्हें अपनी पार्टी के वरिष्ठ मंत्रियों से अपने पद से इस्तीफा देने की बात कहनी थी। फोन करने से पहले उनके जहन में चल रहा था कि किससे सबसे पहले फोन करें, लेकिन पार्टी अध्यक्ष होने के नाते उन्हें ये बीड़ा उठाना ही था। उन्होंने पहला फोन हरियाणा के रतनलाल कटारिया को किया और उन्हें बताया कि पार्टी ने फैसला लिया है कि अब उन्हें मंत्री पद से इस्तीफा देना है। अपनी अगली जिम्मेदारी पार्टी जल्द तय करेगी, इसलिए आप जल्द अपना इस्तीफा प्रधानमंत्री कार्यालय भेज दें। इसके बाद पार्टी अध्यक्ष नड्डा सुबह 8 बजे तक बारी बारी से 12 मंत्रियों को ये बुरी खबर और पार्टी का निर्देश बताने में व्यस्त रहे। कुछ मंत्रियों ने पार्टी के फैसले की वजह जाननी चाहिए तो कुछ ने फैसलों को तुरंत शिरोधार कर लिया। देश के कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद ने अपना इस्तीफा पार्टी अध्यक्ष नड्डा के फोन कॉल के कुछ देर के भीतर ही डिक्टेट किया और प्रधानमंत्री कार्यालय भेज दिया। सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने भी अपना इस्तीफा नड्डा के फोन कॉल के कुछ देर के भीतर ही भिजवा दिया। शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने बाकायदा 3 पेज का इस्तीफा टाइप करवाया है। उसमें अपने मंत्रालय के 2 साल की उपलब्धियों को गिनवाया है और उसके बाद आखिर में अपने स्वास्थ्य कारणों की वजह से इस्तीफा देने का जिक्र किया है और प्रधानमंत्री कार्यालय भेज दिया है। दोपहर होते होते लाभांश सभी मंत्रियों के इस्तीफे की खबर सामने आ गई। सबसे ज्यादा बंगाल और महाराष्ट्र के मंत्रियों को इस्तीफे देने पड़े। बंगाल से 2 मंत्रियों बाबुल सुप्रियो और देवश्री चौधरी को और महाराष्ट्र से प्रकाश जावड़ेकर और संजय दोहित्रे को अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा। इनमें से कुछ मंत्रियों के कामकाज में कमजोर प्रदर्शन, कुछ को पार्टी और संघ की शिकायतों और कुछ को पार्टी के संगठन में अहम जिम्मेदारी देने के लिए इस्तीफा देने को कहा गया। कुछ दिनों के भीतर ये साफ हो जाएगा कि इनमें से किसे क्या जिम्मेदारी दी जाएगी। देश और दुनिया की हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।